Back to school में आपका स्वागत करता हूं। आज फिर हम सबसे इंपॉर्टेंट 10 क्वेश्चन लेकर आए हैं। ये क्वेश्चन अगर आपको आते हैं तो आपके ऊपर CTET और अलग-अलग टेट एग्जाम्स में नंबरों की बौछार होगी। अगर ये क्वेश्चन नहीं आते हैं तो इससे अच्छा मौका क्या हुआ कि आज पूरी इस वीडियो में हम इन्हीं क्वेश्चंस को करेंगे जो डायरेक्टली आपके एग्जाम में आएंगे। तो सबसे पहले तो आपने वीडियो खोल ही ली है तो इस वीडियो को पूरा देखना है ताकि इस वीडियो के अंदर वो क्वेश्चन जो डायरेक्ट एग्जाम में आएंगे वो आपको पता लगे। तो चलिए पहले क्वेश्चन से शुरू करते हैं। उसके साथ साथ हमारे बैक टू स्कूल की एंड्रॉयड एप्लीकेशन भी है जिसके अंदर ये सारे नोट्स मिलेंगे, आपको पीडीएफ मिलेगी और ये सारे क्वेश्चंस आपको आपकी ऐप के अंदर मिल जाएंगे। और उसका फायदा ये होगा कि आपके टेट एग्जाम के अंदर जितने भी क्वेश्चन आएंगे वो हमारी ऐप के अंदर से ही आने वाले हैं। तो सब्सक्रिप्शन ले लीजिएगा और पहले क्वेश्चन से दसवें क्वेश्चन तक देखिएगा, क्योंकि बीच-बीच में ऐसे ऐसे क्वेश्चन है दोस्त, मेरा खुद का एक्सपीरियंस रहा है कि वो क्वेश्चंस आपके एकदम से एग्जाम में आते हैं और आप बोलते हैं कि सर की वो वीडियो देखी थी वहां से क्वेश्चन आया था। तो चलिए पहले क्वेश्चन से शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए कि वह अवस्था कौन सी है जब बच्चा वस्तुओं के बारे में और घटनाओं के विषय में चिंतन शुरू कर देता है। यहां पर देखिए शब्द चिंतन। What is, what is the state when the child logically start thinking about things and events? यानी बच्चे ने अब कैसे सोचना शुरू कर दिया है लॉजिकली। यहां पर आपने वर्ड देखा लॉजिकली। लॉजिकली का मतलब क्या होता है? कोई चीज क्यों हुई है उसके पीछे का कारण पता करना, लॉजिक, कार्य कारण। आपने क्वेश्चन देखा होगा कि धूप के अंदर कपड़े सूख जाते हैं। एक बच्चा अपनी मम्मी से पूछना चाहता है कि क्यों सूखते हैं, इसका कारण क्या है, तो वो तार्किक सोच है। तो ये तार्किक सोच जिसके पीछे कार्य और कारण को पता करने की आग छुपी होती है, वो कब शुरू होती है? वो शुरू होती है दोस्त तीसरी अवस्था में। कौन सी अवस्था में? थर्ड स्टेज में। और ये थर्ड स्टेज कौन सी है? थर्ड स्टेज है आपकी कंक्रीट ऑपरेशनल। कंक्रीट ऑपरेशनल जीन पियाजे की, 7 से 12 साल के बीच में। तो यहां पर जो आंसर आ जाएगा वो हो जाएगा फोर्थ वाला, ठीक है, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। ये लास्ट वाला आंसर हो जाएगा दोस्त, मूर्त संक्रियात्मक, क्योंकि जीन पियाजे ने चार अवस्थाएं बताई थी। पहली अवस्था 0 से 2 संवेदी प्रेरक, फिर दूसरी 2 से 7 पूर्व संक्रियात्मक, फिर सात से बारह मूर्त संक्रियात्मक, फिर बारह से अठारह औपचारिक संक्रियात्मक, बारह से ऊपर। और दोस्त याद करना कि तार्किक रूप से सोचना शुरू तीसरी में कर देता है, लेकिन तार्किक रूप से अपनी मैक्सिमम जो आउटपुट होती है वो बच्चा फोर्थ स्टेज में देता है। ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों में होंगे। Map of mind is related to, मन का मानचित्र किससे संबंधित है? मन का मानचित्र वर्ड समझ के तो आपको लग रहा होगा कि जो आपका माइंड है उसकी ड्राइंग बनाने से रिलेटेड है, लेकिन इसका कोई भी लेना देना मन की ड्राइंग बनाने से नहीं है। मन का मानचित्रण का मतलब है कि जो आपके मन की एक्टिविटी है, यानी कि मन की क्रियाशीलता के अनुसंधान से मन किस प्रकार से काम करता है यह पता लगाना मन का मानचित्रीकरण होता है। तो यहां पर आप लिख भी सकते हैं, मन के कार्यों का अनुसंधान। अनुसंधान का मतलब क्या होता है बताओ? अनुसंधान का मतलब होता है रिसर्च। और आपकी बहुत आदत है चार मिनट के करीब वीडियो छोड़ के भागने की, भागो मत, बहुत अच्छी वीडियो है। और पिछली वीडियो में आपने कमेंट बहुत अच्छे अच्छे किए थे, तो कमेंट जरूर करना है वीडियो कैसी लगी और आपके कितने नंबर आए। तो आंसर सी हो जाएगा, मन की क्रियाशीलता के अनुसंधान से कि मन काम कैसे करता है। तीसरा क्वेश्चन देखते हैं, Specially is the best way to address students learning problem at the primary level. विशेष रूप से प्राथमिक स्तर पर विद्यार्थियों की सीखने संबंधी समस्याओं को संबोधित करने का सबसे बेहतर तरीका है। आप देखते हैं कि आपके बच्चे कौन सी क्लास में हैं, आपके बच्चे हैं यहाँ पर प्राथमिक स्तर में, पहली से पांचवी तक हैं, और बच्चों को क्या हो रही है, सीखने में दिक्कत आ रही है, प्रॉब्लम इन लर्निंग। तो कैसे करेंगे आप? पहला ऑप्शन कहता है महंगी और चमकदार सहायक सामग्री का यूज करेंगे। इससे क्या होगा, महंगी और चमकदार से सरल और रोचक पाठ्य पुस्तकों का प्रयोग करेंगे, चलो कहानी कथन पद्धति का प्रयोग करेंगे, या फिर अक्षमता के अनुरूप विभिन्न शिक्षण पद्धतियों का प्रयोग करेंगे। अब देखिए क्लासरूम में कितने बच्चे होते हैं, कम से कम थर्टी टोटल होंगे, और उनके ऊपर होगा एक टीचर, तीस बच्चों के ऊपर एक टीचर। तो याद रखना कि बच्चों की क्षमता के अनुसार या बच्चों के सीखने के तरीके के अनुसार अगर अलग-अलग शिक्षण पद्धतियां, अगर अलग-अलग टीचिंग मेथड्स का यूज करके टीचर पढ़ाएगा तो वो होगा बेस्ट उसके लिए, ठीक है, बेस्ट होगा। तो हर एक बच्चे को उसकी क्षमता के अनुसार शिक्षण विधि के तरीके से पढ़ाकर जो है काफी अच्छे से बच्चों के अंदर जो लर्निंग की दिक्कत है उसको दूर किया जा सकता है। चौथा, क्योंकि ये जो अलग-अलग शिक्षण पद्धतियां होंगी वो अलग-अलग बच्चे के अनुसार होंगी। एक बच्चा अलग से सीखेगा, दूसरा बच्चा दूसरी से सीखेगा। अगला है which of the following is not associated with child's psychological needs. निम्न में से कौन सा बच्चे की सामाजिक मनोवैज्ञानिक आवश्यकताओं के साथ संबंधित नहीं है। अब देखिए, आवश्यकताएं अनेक तरीके की होती हैं, आवश्यकताएं अलग-अलग होती हैं। शरीर की आवश्यकता, हमारी मानसिक आवश्यकता, सामाजिक आवश्यकता। तो देखते हैं संवेगात्मक सुरक्षा की आवश्यकता। संवेगात्मक सुरक्षा मतलब है इमोशनल सिक्योरिटी। अगर हम रो रहे हो तो हमारे पास कोई आने वाला हो, कंधे पर हाथ रखकर, don't worry बेटा, एवरीथिंग will be fine. तो ये होती है संवेगात्मक सुरक्षा। तो ये मनो मनो मनोवैज्ञानिक तौर पर आवश्यक है, तो ये व्यक्ति की मनोवैज्ञानिक आवश्यकता है। तो हमें बतानी है सोशियो साइकोलॉजिकल। तो ये पहली वाली तो साइकोलॉजिकल हो गई, तो ये तो ठीक है। शरीर से अपशिष्ट पदार्थों का नियमित रूप से बाहर निकालना, ये हमारी फिजिकल नीड है। फिजिकल नीड, फिजिकल नीड को आप बोलते हैं, क्या बोलते हैं, शारीरिक। ये हमारी शारीरिक आवश्यकता है, क्योंकि आपको सुबह शाम नंबर टू जाना पड़ता है, नंबर वन जाना पड़ता है टाइम टाइम पर। तो ये ना तो सामाजिक और ना मनोवैज्ञानिक, ये शारीरिक आवश्यकता हुई। तो इसलिए अगर हमें यहां पर जो है आंसर लगाना होगा तो हम आंसर क्या लगाएंगे, आंसर हम यहां पर लगाएंगे ऑप्शन नंबर डी, लास्ट वाला। ये लास्ट वाला दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा। लास्ट वाला नहीं, दूसरे वाला, शरीर से अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालना। तीसरा एक बार देखें तो तीसरा ऑप्शन है सानिध्य की आवश्यकता। सानिध्य का मतलब होता है कंपनी। एक आदमी अकेला तो रह नहीं सकता, उसे यार दोस्तों की जरूरत तो पड़ती है, तो सानिध्य की आवश्यकता भी होती है। और सामाजिक अनुमोदन अथवा सराहना की आवश्यकता, कि समाज में उसको लोग पूछें, उससे बात करें और उसकी सराहना करें, तो इसकी आवश्यकता भी है। तो पहली, तीसरी और चौथी ये है आपकी सामाजिक मनोवैज्ञानिक, लेकिन ये दूसरे वाली है, ये है आपकी शारीरिक, तो ये नहीं होगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है which is the statement where the child's cognitive development can be best defined, यानी कि वह कौन सा कथन है या फिर बोल सकते हैं कौन सी जगह है जहां बच्चे के संज्ञानात्मक विकास को सबसे बेहतर तरीके से परिभाषित किया जा सकता है। बच्चे के विकास के तीन क्षेत्र होते हैं, बच्चे के विकास के तीन क्षेत्र होते हैं।
ये हो गए। पहला कॉग्निटिव, दूसरा फिजिकल और तीसरा इफेक्टिव। तो बच्चे का जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट है उसको आप कहां पर मापेंगे? बच्चे के कॉग्निटिव डेवलपमेंट को आप मापेंगे क्लासरूम के अंदर, जब आप उससे क्वेश्चन पूछेंगे। अगर बच्चे के यहां पर इफेक्टिव डेवलपमेंट की बात हो, चाहे फिजिकल डेवलपमेंट की बात हो, फिजिकल और इफेक्टिव डेवलपमेंट को आप खेल के मैदान में मापेंगे, लेकिन बच्चे के मानसिक विकास को आप कहां पर मापेंगे? स्कूल के और कक्षा पर्यावरण में। कहां पर मापेंगे? स्कूल एवं कक्षा पर्यावरण में, क्योंकि वहां पर आप बच्चे का टेस्ट ले लेंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है children create their own understanding of the world, whose credit goes to them. बच्चे दुनिया के बारे में अपनी समझ का सृजन करते हैं, इसका श्रेय किसको जाता है? बताओ मुझे। आंसर होगा जीन पियाजे। जीन पियाजे मानते थे कि बच्चे अपनी दुनिया का निर्माण खुद करते हैं, वो खुद सीखते हैं। धीरे धीरे जब वो मैच्योर होने लगते हैं, मैच्योरिटी के साथ साथ वो चीजें सीखना शुरू कर देते हैं। याद रखना, children create their own understanding of the world, दुनिया के बारे में बच्चे अपनी समझ बनाते हैं खुद। तो ये जीन पियाजे ने कहा था, याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सातवां। अगला क्वेश्चन है what does curriculum glossary in the field of education indicate. शिक्षा के क्षेत्र में पाठ्यचर्या शब्दावली किसकी ओर इशारा करती है? पाठ्यचर्या, यहां पर आपने एक वर्ड देखा है पाठ्यचर्या। पाठ्यचर्या का मतलब होता है करिकुलम। क्या होता है? करिकुलम। करिकुलम का मतलब होता है एक स्कूल 24 घंटे के अंदर जो जो कार्य करेगा वो पूरा का पूरा लेखा जोखा। करिकुलम, करिकुलम के दो पार्ट होते हैं। पहला तो होता है सिलेबस और दूसरी होती है को करिकुलर एक्टिविटीज। क्योंकि स्कूल के ऊपर पूरी जिम्मेदारी होती है कि बच्चे का ओवरऑल डेवलपमेंट करना है, तो विकास के, मानसिक विकास करने के लिए सिलेबस और भावात्मक और शारीरिक विकास करने के लिए को करिकुलर एक्टिविटीज। तो करिकुलम हर स्कूल के पास होता है और हर स्कूल के अंदर जो जो कार्य, कार्य होता है वो करिकुलम के हिसाब से ही होता है। तो विद्यालय का संपूर्ण कार्यक्रम जिसमें स्टूडेंट डेली एक्सपीरियंस करते हैं जिसको, बिल्कुल ठीक है, ए यानी स्कूल के अंदर कौन-कौन से पीरियड होंगे, सिलेबस से लेकर को करिकुलर एक्टिविटीज तक, अब्सेंटी पीरियड के अरेंजमेंट से लेकर सारी समस्याओं के दूर करने तक, सारा का सारा पूरा का पूरा प्रोसेस करिकुलम के अंदर आता है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल ठीक हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं आठवें। Who among the following said that the children learn from learn about himself and his world through the game, यानी कि निम्न में से किसने कहा कि शिशु अपने एवं अपने संसार के बारे में अधिकांश बातें खेल के माध्यम से सीखते हैं? ये किसने कहा था? ये क्वेश्चन का आंसर देना पड़ेगा आपको, क्योंकि मैंने एक रूल बना रखा है। पिछली बार भी मैंने एक क्वेश्चन आपसे पूछा था कि इसका आंसर क्या होगा, उसका जवाब आपने बहुत अच्छे तरीके से दिया, बहुत सारे स्टूडेंट ने दिया। ये वीडियो में भी मैं आपसे ये क्वेश्चन दूंगा कि किसने कहा था कि जो बच्चे होते हैं वो अपने संसार के बारे में ज़्यादातर बातें खेल के माध्यम से सीखते हैं, यानी कि खेल विधि से ही वो सीखते हैं ज़्यादा, और उन्हें खेल विधि से ही खेल खेल में सिखाना चाहिए। इसका आंसर आप देंगे। आप नौवां देखते हैं, development is a never ending process, what is this idea related to, यानी कि विकास कभी ना समाप्त होने वाली प्रक्रिया है। इससे आप क्या समझते हैं? कभी समाप्त नहीं होना। इसका मतलब हुआ कि जो डेवलपमेंट होगा वो कैसे चलेगा? वो चलेगा आपका लगातार, लगातार बिना रुके, क्योंकि विकास एक क्षेत्र में तो होता नहीं है, विकास तीन क्षेत्रों में होता है। तो कई बार जब फिजिकल डेवलपमेंट रुक जाता है तो इफेक्टिव डेवलपमेंट चलता रहता है। तो डेवलपमेंट के तीन एरिया होने के कारण डेवलपमेंट की जो नेचर है वो लाइफ लॉन्ग हो गई है। तो ये निरंतरता का सिद्धांत होगा। क्या होगा दोस्त? निरंतरता का सिद्धांत। और इस निरंतरता के सिद्धांत के आप क्या बोलते हो? ये जो निरंतरता का सिद्धांत है इसे प्रिंसिपल ऑफ कंटिन्यूटी बोलते हैं। प्रिंसिपल ऑफ कंटिन्यूटी, निरंतर चलने का सिद्धांत। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Which of the following cases do children become active member of their peers? निम्नलिखित में से किस अवस्था में बच्चे अपने समवयस्क समूह के सक्रिय सदस्य बन जाते हैं? अब देखिए यहां पर बात की गई है सक्रिय सदस्य, एक्टिव मेंबर। एक्टिव मेंबर वो होगा जो डेली जाए, डेली मिले। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको एक चीज समझनी पड़ेगी, आपको समझना पड़ेगा ग्रुप फॉर्मेशन। ग्रुप फॉर्मेशन को आप बोलते हैं समूह निर्माण। क्या बोलते हैं? समूह निर्माण। देखिए बच्चों के जब ग्रुप बनने शुरू होते हैं, दो चीज लिख लिए, एक तो ग्रुप बनने शुरू और एक तरफ एक्टिव मेंबर। तो ग्रुप बनने शुरू हो जाते हैं बाल्यावस्था में, लेकिन एक्टिव मेंबर होता है किशोरावस्था में।
ये चीज समझने की है कि बच्चे अपने ग्रुप तो बनाने शुरू कर देते हैं बाल्यावस्था में ही, लेकिन उस ग्रुप के एक्टिव मेंबर वो किशोरावस्था में होते हैं। क्योंकि जब बच्चे बालक होते हैं तो उनको रोक टोक दिया जाता है कि नहीं जाना घर से बाहर, बैठकर पढ़ अपना। लेकिन जब किशोरावस्था में हो जाते हैं तो बाहर जाने के रास्ते, तरीके, बहाने आप निकाल लेते हैं। तो ये क्वेश्चन भी हमेशा जो है एग्जाम में आया है, तो आपको ये क्वेश्चन मिस नहीं करना है। और आपको एक एक जो चीज़ मैंने समझाई है वो एग्जाम के टाइम पर यूज़ में लानी है ताकि आपके नंबर अच्छे आए। तो किस अवस्था में बच्चे अपने समवयस्क समूह के सक्रिय सदस्य बन जाएंगे? तो आंसर आएगा किशोरावस्था में। ठीक है दोस्त, दस क्वेश्चन पूछे मैंने, इसमें से एक क्वेश्चन आपको करने को दिया, बाकी मैंने नौ क्वेश्चन कराए। जितने नंबर आए हो उतने कमेंट करके लिखो। और पिछली दो तीन वीडियो से आपका रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा है, लेकिन ये फ़ायदा तभी होगा जब आप हर वीडियो को देखेंगे। और मैं गारंटी देता हूं कि जो चीज़ें अब मैं आपको एक महीने के अंदर कराऊंगा उससे बाहर कुछ नहीं आएगा। जो ये ट्रेंड चला हुआ है यूट्यूब पर, ऊंची दुकान फीका पकवान, वो हम अब नीचे लाने वाले हैं और दोबारा से हम टॉप पर पहुंचेंगे। लेकिन उसके लिए आपका सपोर्ट ज़रूरी है। लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए और ऐप का सब्सक्रिप्शन ले लीजिए, बिल्कुल भी एग्जाम नहीं रुकेगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत एंड पढ़ते जरूर रहना है। लाइव सेशन कल से शुरू करूंगा मैं, ठीक है। आज का दिन और ऐसे काट लो क्योंकि आपके लिए कुछ मैंने कैमरे वगैरह मंगा रखे हैं जिससे लाइव सेशन हो जाए अच्छे से। Take care.